Hello Friends, मेरे YouTube channel crack your competition with Anjali में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त ANJALI। आज के इस video में हम लोग भारत की प्रमुख फसलों से महत्व से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ेंगे। दोस्तों, अगर आप किसी की भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो ये video आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है, तो video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, video को शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन
है, विश्व में सर्वाधिक चावल का उत्पादन किस देश में होता है? ऑप्शन ए भारत, बी चीन, सी फ्रांस, डी अमेरिका। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चीन। विश्व में सर्वाधिक चावल का उत्पादन चीन में होता है। इम्पॉर्टेंट डिटेल में जान लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। चावल उत्पादन में भारत का स्थान, तो चावल के उत्पादन में भारत का स्थान है दूसरा। भारत में सर्वाधिक चावल का उत्पादन किस राज्य में होता है? तो सर्वाधिक चावल उत्पादक राज्य है पश्चिम बंगाल। भारत में चावल उत्पादक तीन अग्रणी राज्य कौन-कौन से हैं? प्रथम नंबर पे है पश्चिम बंगाल, सेकंड नंबर पे है Uttar Pradesh and third number पे है पंजाब। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है फिलीपींस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूं के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा, डी चौथा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दूसरा। गेहूं के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है। प्रथम उत्पादक देश गेहूं के उत्पादन में जो प्रथम नंबर पे है वो है चीन और भारत का स्थान है दूसरा। भारत में गेहूं मुख्य उत्पादक राज्य कौन-कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब। अंतर्राष्ट्रीय मक्का व गेहूं सुधार संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है मैक्सिको में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सोयाबीन का उत्पादन होता है? Option A Gujarat, B Madhya Pradesh, C Punjab, D Rajasthan. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। भारत के मध्य प्रदेश राज्य में सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक तथा उपभोक्ता देश कौन सा है? Option A Bharat, B New Zealand, C Italy, D Japan. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भारत। विश्व में भारत दालों का सबसे बड़ा उत्पादक तथा उपभोक्ता देश है। इम्पॉर्टेंट पढ़ लेते हैं। भारत में सर्वाधिक दाल उत्पादक राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश है। भारत में दालों के मुख्य उत्पादक राज्य कौन-कौन सा है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, कर्नाटक। भारत की मुख्य दलहनी फसलें कौन-कौन सी हैं? तुर, जिसको हम लोग अरहर की दाल बोलते हैं। तो मुख्य दलहनी फसलें कौन-कौन सी हैं भारत की? तुर, अरहर की दाल, मूंग, उड़द, मसूर, मटर, चना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गन्ने की उत्पत्ति किस देश में हुई? Option A Brazil, B America, C रूस, डी भारत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भारत। गन्ने की उत्पत्ति भारत में हुई थी। विश्व में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ब्राजील है। प्रथम नंबर पे जो गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक देश है विश्व में वो है ब्राजील। और गन्ने के उत्पादन में जो भारत का स्थान है वो है दूसरा। भारत में गन्ने के उत्पादन में तीन अग्रणी राज्य कौन कौन से हैं? पहले नंबर पे है उत्तर प्रदेश, फिर महाराष्ट्र और कर्नाटक। गन्ने के परिपक्व होने की अवधि पंद्रह से अठारह माह के बीच। गन्ने के लिए आदर्श तापमान इक्कीस से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। गन्ने के लिए उपयुक्त वर्षा कितनी होनी चाहिए? पचहत्तर से डेढ़ सौ सेंटीमीटर के बीच होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सबसे बड़ा तिलहन उत्पादक देश कौन सा है? Option A France, B Germany, C Bharat, D रूस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी भारत। विश्व में सबसे बड़ा तिलहन उत्पादक देश कौन सा है? तो वो है भारत। भारत में उगाई जाने वाली मुख्य तिलहनी फसलें कौन कौन सी हैं? मूंगफली, सरसों, नारियल, तिल, सोयाबीन, अरंडी, बिनौला, अलसी, सूरजमुखी। ये सब कौन सी फसलें हैं? तिलहनी फसलें हैं जो भारत में उगाई जाती हैं। भारत में मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश। भारत में सबसे ज़्यादा जो मूंगफली उगाई जाती है वो आंध्र प्रदेश में उगाई जाती है। भारत के अन्य मूंगफली उत्पादक राज्य कौन कौन से हैं? तमिलनाडु, कर्नाटक, गुजरात, महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश को कपास की आदि जन्मस्थली कहा जाता है? Option A Bharat, B America, C France, D चीन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भारत। भारत को कपास की आदि जन्मस्थली कहा जाता है। विश्व में सर्वाधिक कपास उत्पादक देश कौन सा है? तो वो है चीन। सबसे ज़्यादा कपास चीन में होती है। कपास उत्पादन में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का स्थान है दूसरा। भारत के प्रमुख कपास उत्पादक राज्य कौन कौन से हैं? गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक चाय का उत्पादन होता है? Option A Bihar, B Karnataka, C Madhya Pradesh, D Assam. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी असम। भारत के असम राज्य में सर्वाधिक चाय का उत्पादन होता है। विश्व में प्रथम चाय उत्पादक देश कौन सा है? तो विश्व में प्रथम नंबर पे है चीन। द्वितीय चाय उत्पादक देश है भारत। प्रथम नंबर पे चीन है और चाय के उत्पादन में विश्व में द्वितीय नंबर पे भारत है। चाय के उत्पादन के लिए आदर्श तापमान कितना होना चाहिए? 20 से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच होना चाहिए। उपयुक्त वर्षा होनी चाहिए डेढ़ सौ से 300 सेंटीमीटर के बीच।
चाय पत्तियों से प्राप्त होती है। यह भारत का महत्वपूर्ण पेय पदार्थ है। अर्थात भारत में जो लोग, भारत में चाय लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक देश कौन सा है? ऑप्शन ए ब्राज़ील, बी चीन, सी जापान, डी रूस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ब्राज़ील। विश्व में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक देश कौन सा है? तो ब्राज़ील है। कॉफ़ी उत्पादन में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का स्थान है पांचवा। भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? तो भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक राज्य है कर्नाटक। कॉफ़ी की प्रमुख किस्में कौन कौन सी हैं? अरेबिका, रोबस्टा, लाइबेरिया। भारत में विश्व की कुल कॉफ़ी का उत्पादन कितने प्रतिशत होता है? तो वो होता है चार प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में कौन सा देश सर्वाधिक फलों तथा सब्जियों का उत्पादन करता है? Option A Brazil, B Canada, C Bharat, D Japan. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारत। भारत में सर्वाधिक फलों तथा सब्जियों का उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक मात्रा में केसर कहाँ से मिलता है? ए उत्तर प्रदेश में, बी जम्मू कश्मीर में, सी केरल में, डी असम में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जम्मू कश्मीर में। सबसे अधिक मात्रा में केसर जम्मू कश्मीर में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्फांसो एक प्रचलित किस्म है। ए नाशपाती की, बी केले की, सी आम की, डी सेब की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आम की। अल्फांसो एक प्रचलित किस्म है आम की। सोनालिका किस फसल की प्रजाति है? ऑप्शन ए मक्का की, बी गेहूं की, सी जौ की, डी धान की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गेहूं की। सोनालिका गेहूं की एक प्रजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से निम्न में से कौन सी रबी की फसल है? ऑप्शन ए गेहूं, बी धान, सी कपास, डी ज्वार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गेहूं। गेहूं एक रबी की फसल है। रबी की कौन कौन सी फसलें हैं? गेहूं, चना, सरसों, मटर, जौ, मसूर, ये सब रबी की फसलें हैं। रबी की फसलों को ठंड के मौसम अक्टूबर या नवंबर में बोया जाता है तथा इनकी कटाई मार्च और अप्रैल में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी खरीफ की फसल है? ऑप्शन ए चना, बी सरसों, सी धान, डी खरबूजा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी धान। धान एक खरीफ की फसल है। खरीफ की कौन कौन सी फसलें होती हैं?
धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, कपास, ये सब खरीफ की फसलें होती हैं। खरीफ की फसलों को मानसून के समय जून जुलाई में बोया जाता है तथा इनकी कटाई मानसून के अंत में अर्थात अक्टूबर नवंबर में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जायद की फसल है? ऑप्शन ए तरबूज, बी चना, सी ज्वार, डी कपास। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तरबूज। तरबूज एक जायद की फसल है। जायद की कौन कौन सी फसलें होती हैं? तरबूज, खरबूज, खीरा, ककड़ी, ये सब जायद की फसलें होती हैं। इन फसलों का उत्पादन रबी तथा खरीफ की फसलों के बीच की छोटी सी अवधि मार्च से जून के समय अंतराल में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक तंबाकू उत्पादक राज्य कौन सा है? Option A Gujarat, B Andhra Pradesh, C Maharashtra, D Bihar. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। भारत में सर्वाधिक तंबाकू उत्पादक राज्य कौन सा है? तो आंध्र प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक प्याज उत्पादक राज्य है? Option A Karnataka, B Jharkhand, C Maharashtra, D Kerala. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महाराष्ट्र। सर्वाधिक प्याज उत्पादक राज्य है महाराष्ट्र। भारत में सर्वाधिक जूट उत्पादक राज्य कौन सा है? Option A Paschim Bengal, B Uttar Pradesh, C Madhya Pradesh, D Assam. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में सर्वाधिक जूट का उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कृषि आधारित सूती वस्त्र उद्योग के बाद दूसरा सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? ऑप्शन ए जूट उद्योग, बी सिल्क उद्योग, सी ऊनी वस्त्र उद्योग, डी चीनी उद्योग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चीनी उद्योग। भारत में कृषि आधारित सूती वस्त्र उद्योग के बाद चीनी उद्योग सबसे बड़ा उद्योग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नकदी फसल है? ऑप्शन ए कपास, बी गेहूं, सी चना, डी जौ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कपास। कपास एक नकदी फसल है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, प्रमुख नकदी फसलें कौन कौन सी हैं? कपास, जूट, तंबाकू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक मत्स्य उत्पादक देश कौन सा है? ऑप्शन ए चीन, B Bharat, C Pakistan, D America. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चीन। विश्व में सर्वाधिक मत्स्य उत्पादन चीन में होता है। द्वितीय मत्स्य उत्पादक देश कौन सा है? तो वो इंडोनेशिया है। विश्व में मत्स्य उत्पादन में भारत का स्थान, तो भारत का स्थान है तीसरा, यानी कि मछली के उत्पादन में देश में प्रथम स्थान पे चीन है, दूसरे स्थान पे इंडोनेशिया और तीसरे स्थान पे भारत है। भारत में सर्वाधिक मत्स्य उत्पादक राज्य कौन कौन से हैं? आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, गुजरात, उड़ीसा, तमिलनाडु।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में शहतूत रेशम का अग्रणी उत्पादक राज्य कौन सा है? Option A Karnataka, B Madhya Pradesh, C Haryana, D Mizoram. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कर्नाटक। शहतूत रेशम का अग्रणी उत्पादक राज्य कर्नाटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी अत्यधिक उपयुक्त होती है? ऑप्शन ए काली मिट्टी, बी लेटेराइट मिट्टी, सी जलोढ़ मिट्टी, डी लाल मिट्टी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए काली मिट्टी। कपास की खेती के लिए सबसे अधिक उपयुक्त काली मिट्टी होती है। केंद्रीय रेशम बोर्ड कहाँ स्थित है? Option A Rajasthan, B Paschim Bengal, C Karnataka, D Maharashtra. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कर्नाटक। केंद्रीय रेशम बोर्ड कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय रेशम कीट पालन अनुसंधान और प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? Option A Punjab, B Chandigarh, C Karnataka Mysore, D Haryana. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Karnataka Mysore. Next question है, हॉर्टिकल्चर किस कृषि से संबंधित है? ऑप्शन ए सिल्क, बी फल, सी फूल, डी अंगूर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फल। हॉर्टिकल्चर शब्द फल से संबंधित है। विटीकल्चर निम्न में से किस कृषि से संबंधित है? ऑप्शन ए मधुमक्खी पालन, बी अंगूर, सी फल, डी सिल्क। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अंगूर। विटीकल्चर शब्द का संबंध अंगूर की खेती से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपीकल्चर किस कृषि से संबंधित है? ऑप्शन ए मधुमक्खी पालन से, बी अंगूर की खेती से, सी फूलों की कृषि से, डी फलों के उत्पादन से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मधुमक्खी पालन से। एपीकल्चर मधुमक्खी पालन से संबंधित है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, गेहूं की प्रथम क्रांतिक अवस्था है? ए कल्ले निकलना, बी बालियां निकलना, सी दुग्धावस्था, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कल्ले निकलना। गेहूं की प्रथम क्रांतिक अवस्था कौन सी है? कल्ले निकलना। तो दोस्तों ये थे टॉप थर्टी क्वेश्चन जो मैंने भारतीय कृषि से महत्वपूर्ण लिए थे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि अगर मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो वो आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट video में ऐसे ही कुछ इम्पॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।